नमस्कार, तमाम दर्शकों का स्वागत है हरदिल अजीज कार्यक्रम Bihar Bihan लाइव में। आपके साथ मैं हूं आपके दोस्त और होस्ट शादमा। दर्शकों, जिस प्रकार मिट्टी का गीलापन, जी हाँ, मिट्टी का गीलापन जिस प्रकार पेड़ों की जड़ों को पकड़ कर रखता है, ठीक उसी प्रकार शब्दों का मीठापन मनुष्य के रिश्तों को पकड़ कर रखता है, मिश्तों रिश्तों में मिठास को बनाए रखता है। जी हाँ दर्शकों, लेकिन ये बदलते वक्त की बात कहूँ या फिर पता नहीं क्या, आज रिश्तों में वो मीठापन नहीं रहा है। आज रिश्ते शायद बेमानी से हो गए हैं, जिस पर हम अपने कार्यक्रम में आज विशेष तौर पर चर्चा करने वाले हैं। तो आप हमारा कार्यक्रम यूँ ही देखते रहिएगा, बने रहिएगा हमारे साथ और इस पर हम बहुत सारी बातें भी करेंगे दर्शकों। जी हाँ, रिश्ते हमारी ज़िंदगी में बहुत ही अहमियत रखते हैं। रिश्तों के बिना हमारी ज़िंदगी कुछ भी नहीं है, लेकिन कुछ लोग इस बात को मानने से कतराते हैं, उन्हें रिश्ते बोझ लगने लगते हैं। लेकिन क्या होता है जब वो रिश्ते हमारे ज़िंदगी से चले जाते हैं, इस पर भी हम विशेष तौर पर चर्चा करेंगे दर्शकों। लेकिन जैसा कि आप जानते हैं कि कार्यक्रम का आगाज़ हम अच्छी सोच के साथ करते हैं ताकि हमारा जो पूरा दिन है वो सकारात्मकता से लबरेज हो जाए। जी हाँ दर्शकों, बड़े बुजुर्गों की जो बातें हैं, उनकी जो वचन होते हैं, उनकी जो बोली होती है, जो वाणी होती है, वो हमारे लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होती है। वो हमें हमेशा एक सीधा रास्ता, सही रास्ता दिखाती है। इसलिए हमारी ये कोशिश होती है कि सवेरे हम आपको उस सीधे रास्ते से अवगत कराएं। जी हाँ, हमारी ये कोशिश होती है कि हम आपको पॉजिटिविटी से दो चार करवा सकें। इसलिए हमारा पहला सेगमेंट होता है अनमोल वचन का। तो आइए देखते हैं अपना पहला सेगमेंट, जिसमें हम जानेंगे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के अनमोल वचन को।
महात्मा गांधी ने कहा था, एक विनम्र तरीके से आप दुनिया को हिला सकते हैं।
आज अपने स्टूडियो में एक विशेष मेहमान को बुलाया है, तो चलिए मिलकर स्वागत करते हैं हमारे आज के बेहद ही ख़ास मेहमान का। जी हाँ, आपको बता दूं दर्शकों कि आप हैं अशोक कुमार श्रीवास्तव। आप एक समाज सेवी हैं, साथ ही साथ आप पूर्व केंद्रीय अभियंता पटना दूरदर्शन भी रह चुके हैं। तो बहुत बहुत स्वागत है सर आपका हमारे विशेष कार्यक्रम Bihar Bihan लाइव में।
नमस्कार।
सर, जैसा कि हमने अपने दर्शकों को बताया और आप भी जानते हैं कि आज विश्व बुजुर्ग दुर्व्यवहार जागरूकता दिवस है। क्यों ज़रूरत आन पड़ी इस दिवस को मनाने की? कहाँ पर चूक हुई, क्या कुछ कमियां हो गई जो आज के दिवस को हमें मनाने की आवश्यकता आन पड़ी?
जी हाँ, देखिए, चूक तो यह बहुत गंभीर है अगर इसको ध्यान से इस पर चिंतन किया जाए तो।
जी।
हालांकि प्रकृति का नियम है, हमेशा परिवर्तन होता ही रहता है। स्थिरता का नियम नहीं है कहीं भी, ना तो जीवन में स्थिरता है, ना प्रकृति के कार्यकलाप में स्थिरता है। सारा ब्रह्मांड जो है गतिशील है।
जी।
तो इस तरह से जीवन में भी इस जो गतिशीलता चलती चली आ रही है, परिवर्तन होते रहे हैं, तो वर्तमान में जो परिस्थितियाँ पैदा हो गई हैं, उसका कारण भी जो बदलाव आया है हमारी जीवन शैली में, ये वहाँ से उत्पन्न होती है। हम लोग जिस सिस्टम के अंदर को ने, ने अपनाया है सामाजिक जीवन जिसको कहते हैं, तो सामाजिक जीवन की शुरुआत होती है विवाह से। वही एक ऐसा टर्निंग पॉइंट होता है लाइफ में, जब आदमी उसके बाद जो है जीवन संघर्ष में उतरता है। उसके पहले का जो समय है वो है आपकी तैयारी का, प्रिपरेशन का। आप जितना भी ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं, जितनी भी विद्याएँ सीख सकते हैं, उसमें भी उसमें समय लगाते हैं। और जो कुछ हासिल किया आपने अपने विद्यार्थी जीवन में, अपनी सीखने की स्टेज में, चाहे माँ बाप से सीखा हो, चाहे स्कूल से सीखा सीखा हो, चाहे अपने गुरुओं से सीखा सीखा हो, तो जिस विधा में को भी आपने चाहा उस विधा को जो है सीखा। अब जब आपका विवाह होता है तब आप जीवन संघर्ष में उतरते हैं, ज़िंदगी से आपका सामना होता है। उसके पहले तक तो आप माँ बाप की छाया में रहते हैं, माँ बाप जैसा कहते हैं आपका आराम तकलीफ़ का सबकी जिम्मेदारी वो लेते हैं। तो जितनी अच्छी आपकी तैयारी होगी उतनी अच्छी तरह से जो है आप इस युद्ध संघर्ष में, जिसको जीवन संघर्ष कहा जाता है, अगर हम इसको एक युद्ध का नाम दें, तो जितनी अच्छी आपकी तैयारी होगी उतनी सफलता से, उतनी खूबसूरती से जो है आप युद्ध के क्षेत्र में अपने आप को सफल कर पाएंगे, युद्ध जीत सकेंगे या हार जाएंगे। तो ये समय जो में हमारे यहाँ कहना चाहिए कि शिक्षा पद्धति में भी बहुत से परिवर्तन हुए हैं। शिक्षा जिसकी वजह से ये परिस्थिति पैदा हो गई है कि हम अपने सामाजिक मूल्यों को भूल बैठे हैं। बहुत संक्षेप में मैं एक बात की ओर ध्यान आकर्षित करना चाहूँगा। जानता समझता हर कोई है, लेकिन हम केवल उस पर ध्यान आकर्षित करना चाहते हैं अपने दर्शकों का, कि जन्म से लेकर और मृत्यु तक की जो जीवन यात्रा है, इसमें दो अवस्थाएं ऐसी हैं जबकि जीव अपनी आवश्यकता खुद पूरी नहीं कर पाता है।
जिसको कि हम बाल्यावस्था कह देते हैं, बचपन कह देते हैं। बचपन के दौर में जो है उसकी बच्चे बच्चे की सारी आवश्यकताएँ की पूर्ति कोई ना कोई और करता है, चाहे वो उसके अपने माँ बाप करें, चाहे समाज की और कोई संस्था करे, चाहे सरकार करे, लेकिन बच्चे की ज़रूरतों को जो है ध्यान देना होता है। उसी प्रकार से वृद्धावस्था भी एक ऐसी अवस्था है जीवन की, जबकि वृद्ध पुरुष अपनी आवश्यकताओं को, अपनी व्यक्तिगत आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए उसको किसी न किसी के सहारे की आवश्यकता पड़ती है। इन्हीं दोनों चीज़ों को बैलेंस करने के लिए हमारे यहाँ पारिवारिक सिस्टम बनाया गया है। और जब परिवार बनाया गया तो उसके पीछे ये चीज़ क्लियर कर दी गई कि बच्चे की देखभाल की ज़िम्मेदारी माँ बाप पे है और बुज़ुर्गों की ज़िम्मेदारी जब वो अशक्त हो जाते हैं, वो दूसरे पर बने रहते हैं, तो उस समय उनके बाल बच्चे या बेटे बेटियाँ जो भी हैं वो उनकी केयर करेंगे।
जी बेशक, कह सकते हैं कि ये जीवन चक्र है।
हाँ।
बाल अवस्था में हमारे माता पिता ने हमारा ध्यान रखा, तो जब वो वृद्ध अवस्था में पहुंचते हैं तो उनकी ज़िम्मेदारी उठाना हमारा फ़र्ज़ हो जाता है। लेकिन आज कई ऐसे बच्चे हैं जो इस फ़र्ज़ से अपना मुंह मोड़ लेते हैं। जानना चाहूँगी यहाँ पर, चूँकि आप लंबे समय से समाज सेवा से जुड़े हुए हैं और आपने वृद्धाश्रम भी चलाया है, वृद्धाश्रम को भी देखा है, तो किस तरह के मामले वहाँ पर ज़्यादा आते हैं? पारिवारिक पृष्ठभूमि उनकी कैसी होती है?
देखिए, एक तो बहुत सिंपल सा है जिसमें कि बाल बच्चे उनको निगलेक्ट नहीं करना चाहते हैं, ना करते हैं, वो उनकी ज़िम्मेदारियाँ निभा रहे हैं, लेकिन आज की जो जीवन शैली हो गई है उसकी वजह से वो अपने माँ बाप को समय नहीं दे पाते हैं या खुद केयर नहीं कर पाते हैं। तो वैसे लोग भी जिनके कि संबंध आपस पारिवारिक संबंध बहुत अच्छे हैं, लेकिन फिर भी वो जो जीवन शैली में परिवर्तन आया है आया है और वो सबसे बड़ा परिवर्तन क्या है कि पहले हमारे यहाँ परिवार में में कार्य के का विभाजन था। महिलाएँ घर गृहस्थी की सारी जिम्मेदारियाँ संभालती थीं और पुरुष जो है है पूरी तरह से सारी बाहर की जिम्मेदारियाँ संभालता था। वो विभाजन जो है अब टूट गया है। ज़रूरत ये हुई, कुछ आवश्यकताएँ ऐसी हुई, समाज में ऐसे परिवर्तन हुए कि महिलाओं को भी अपनी गृहस्थी चलाने के लिए घर से बाहर निकलना पड़ा।
जी।
तो जब महिला घर से बाहर निकल रही है गृहस्थी चलाने के लिए आदमी की, चाहे वो सर्विस कर रही हो, चाहे कोई बिजनेस कर रही हो, कुछ भी कर रही हो, लेकिन उसको घर से निकलना पड़ता है। तो बच्चे भी निगलेक्ट हो गए उसके निकलने से, उसके लिए कोई दूसरा प्रबंध करना पड़ेगा, बच्चों की तो कोई तो करेगा ना।
और दूसरा, अगर घर में परिवार में बुज़ुर्ग लोग हैं जो अशक्त हो चुके हैं तो उनकी केयर कौन करेगा?
दुर्व्यवहार आज के बुज़ुर्गों के साथ जो हो रहा है और कई ऐसे बुज़ुर्ग हैं जो ये मान बैठे हैं कि ये जो दुर्व्यवहार हो रहा है ये लाज़मी है, ये होना ही है। तो इस ये जो दुर्व्यवहार है इसके होने के पीछे का जो कारण है, अगर उन कारणों की तलाश करें तो क्या देखते हैं आप, क्या पाते हैं?
हाँ, कारणों की तलाश में जो है देखिए दो चीज़ें हैं। एक तो भौतिक कारण है, दूसरे जो हमारा हमारा जीवन जो है अब भौतिकवाद की तरफ बहुत तेज़ी से भागा गया है, भागा है। और पिछले कुछ वर्षों में तो बहुत ही ज़्यादा तेज़ी स्पीड से ये पकड़ा है इसने। और दूसरा हिस्सा जो है, जो हम मिस कर जाते हैं, वो है मानसिक लगाव, इमोशंस जिसको कहते हैं। आपका आपसी सद्भावना कैसी रहती है, भावना कैसी है अपने माँ पिता के, के प्रति या भाई बहनों के प्रति, जितने भी रिश्ते हैं परिवार के, सबके पीछे एक तो भौतिकवाद है और दूसरा रिश्ता होता है आपकी भावना का। तो भावनात्मक पोर्शन जो है हमारी ज़िंदगी से किसी न किसी कारण से मिस हो रहा है, ख़त्म होता जा रहा है। तो ये जाँच समझना बहुत ज़रूरी है। अगर इसको अभी नहीं रोका गया तो ये सिस्टम, हमारा पारिवारिक सिस्टम जो है ख़त्म हो जाने होने वाला है, या इसका अंत जो हम इमेजिन कर पा रहे हैं यहाँ तक होने वाला है। हालांकि आज भी दौर शुरुआत हो चुकी है। ऐसे बहुत से लोग मिलेंगे जो विवाह संस्था में विश्वास करते ही नहीं हैं, विवाह करना ही नहीं चाहते हैं, सारी ज़िंदगी यूं ही अकेले ही रहना चाहते हैं। क्यों क्यों कि विवाह के प्रति जो कमिटमेंट है, जो जिम्मेदारियां जुड़ जाती हैं, जो एक पारिवारिक संबंध बनते हैं, उन जिम्मेदारियों को वो फालतू समझते हैं। उसका नतीजा ये है कि आजकल मानसिक बीमारियां बहुत बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी हैं। हमारे नौजवान लोग भी ग्रसित हो रहे हैं मानसिक बीमारियों से। ये जो क्राइम इतना हो रहा है तरह तरह का, उसके पीछे ये मानसिक बीमारी है, जिसके पीछे कि जो इमोशंस के ज़रिए हम अपने संबंध को निभाते हैं, अपने रिश्तों को निभाते हैं, जिन इमोशंस की वजह से वो इमोशंस ख़त्म होते जा रहे हैं।
जी बिल्कुल, ये बेहद ही अहम मुद्दा है और ये मेरे ख्याल से संवेदनशील ही नहीं, अति संवेदनशील मुद्दा है, टॉपिक है, जिस पर हम सभी को सोचना चाहिए, विचार करना चाहिए, इमोशंस अपने अंदर डेवलप करना चाहिए। आपका इतना साल का अनुभव है, समाज सेवा आपने की है, आपने वृद्धाश्रम को भी देखा है। वृद्धाश्रम की अगर बात करूं तो क्या वहाँ सभी लोग जो हैं वो उपेक्षित वर्ग ही आते हैं या फिर किसी और कारणों से भी लोग वृद्धाश्रम का रुख करते हैं?
नहीं, मैं बताया मैंने, कई कैटेगरी है वहाँ के आने वाले लोगों में।
जी।
तो अभी तक तो हमने आपको जहाँ की परिवार सही सलामत है, उसके एग्जाम्पल दिए। अब दुर्व्यवहार की बात आती है। अब आजकल के <clears throat> जो युवा पीढ़ी है, उनका लाइफ स्टाइल, उनकी मान्यताएँ, उनकी वैल्यूएशन सब अलग हो चुकी हैं, बदल चुकी हैं। और बुज़ुर्ग वर्ग जो आज का है, उनकी मान्यताएँ और वैल्यूएशन, मॉरल वैल्यूज़ अलग हैं। तो अगर एक साथ अगर रह भी रहे हैं तो आपस में टेंशन होता रहता है, हमेशा टकराव होता रहता है। अब बुज़ुर्ग लोगों के सामने से क्या समस्या आती है, वो हर बात में टोक तो टोकना उनको टोकते हैं तो बच्चों को बुरा लगता है कि आप हमारी लाइफ में इंटरफियर करते हैं, हमको फ्रीली अपनी लाइफ नहीं जीने देते हैं। और उनके नज़रिए से वो जो कुछ भी उनके आम इर्द गिर्द सामने में हो रहा है वो गलत हो रहा है। तो उनके नज़रिए में तो बच्चे बच्चे ही हैं, वो अभी भी डांटना चाहेंगे। तो यहाँ पे क्लैश शुरू हो जाता है। अब अगर वो बात करना या बच्चों को डांटना या अपनी बात को कहना बंद कर देते हैं तो अंदर अंदर घुटते रहते हैं, अपने आप को अपमानित महसूस करते हैं। तो वहाँ अंदर अंदर घुटने के बजाय वो ये ज़्यादा बेहतर समझते हैं कि इससे अच्छा हम वहाँ से हट करके अलग रहें। तो जो लोग अलग रह सकते हैं अलग रहते हैं, लेकिन जिनके पास वो साधन नहीं है उनके लिए दूसरा चॉइस है ओल्ड एज होम, जहाँ उनको अपने विचारधारा के लोगों की संगति मिल जाती है और अपनी बात, अपना दुख, अपनी इमोशंस वो शेयर कर पाते हैं आसानी से। तो उनकी सारी लाइफ में सारे दुख तो दूर नहीं किए जा सकते हैं, लेकिन एक जीने लायक सम्मानजनक जीवन बिताने का तो हक बनता है ना।
जी बिल्कुल, ये बहुत सही बात आपने कही कि
तो वहाँ पर कम से कम वो अपमानित नहीं महसूस करते हैं।
जी।
अब ये बात और है कि क्योंकि पैसा दे रहे हैं और जो उनकी सेवा कर रहा है उसको पैसा मिल रहा है, इसलिए वो अपमानित करने की हिम्मत नहीं करता है, है ना। ये विचारधारा तो भौतिकवादी हुई, लेकिन सच्चाई ये नहीं है। वहाँ जो लोग सेवक लोग उसमें काम करते हैं उनके सामने आप कल्पना कीजिए कि कितना बड़ा चैलेंज है कि अलग अलग बैकग्राउंड के, अलग अलग परिवार के, अलग अलग विचारधारा के, अलग अलग घर से आए हुए वो बुज़ुर्ग लोग हैं, जिनके बारे में उनको कोई ज़्यादा कोई लगाव नहीं है, कुछ नहीं है, और उनकी वो केयर करते हैं, मान सम्मान के साथ केयर करते हैं। आप अपने माँ बाप की केयर अपने घर में करने लायक नहीं हैं, अब वो अलग अलग परिवार के इतने लोगों की केयर कर रहे हैं तो ये कम चुनौतीपूर्ण नहीं है, कितना उनको बर्दाश्त करना पड़ता होगा, है ना।
बिल्कुल सही बात कही आपने। जी।
वो भी तो युवा पीढ़ी के बचपन है, उनके अंदर भी तो जोश होता है ना, उनकी भी तो अपनी ईगो है, लेकिन फिर भी वो केयर कर रहे हैं, तो ये मामूली कंट्रीब्यूशन नहीं है।
बेशक, बिल्कुल।
हाँ।
अगर बात करूँ ओल्ड एज होम की तो बिहार में अभी क्या स्थिति है यहाँ पर ओल्ड एज होम की?
अभी तो स्थिति जो देखते हैं कि गवर्नमेंट की तरफ से कोशिश हो रही है और काफ़ी समय से हम सुनते आ रहे हैं कि सरकार की योजना है मानव कल्याण विभाग की कि हर डिस्ट्रिक्ट में सरकार का जो है ओल्ड एज होम बने, खुले। लेकिन प्रैक्टिकल बात क्या है कि सरकार के पास जो है जो वर्क जो वर्किंग मशीनरी है, उनके पास मशीनरी नहीं है। वो बना तो देंगे, बिल्डिंग बना देंगे, लेकिन रोज़ का काम देखने के लिए उनके पास कोई डिपार्टमेंट नहीं है, न कोई स्टाफ है। नतीजा क्या होता है, वो किसी एन जी ओज़ को या समाज सेविकों की संस्थाओं को हैंड ओवर करते हैं और सरकार से कुछ बजट उनको देते हैं। लेकिन ये बड़ी मजाक की बात है कि जो बजट सरकार देती है वो इतना कम होता है कि अगर हम आपको बताएं, हमारी कुछ समय पहले हमने जानकारी हासिल की थी, सरकारी ओल्ड एज होम में एक व्यक्ति पर पंद्रह सौ रुपया महीना दिया जाता है।
जी।
अब उस जो भी उसको रखेगा पंद्रह सौ रुपये महीने में वो क्या सेवा दे पाएगा उसको, क्या खिलाएगा?
जी, बहरहाल हमारी तो कोशिश यही है, आज के दिन का उद्देश्य यही है कि किसी के भी बुज़ुर्ग को ओल्ड एज होम का रुख ना करना पड़े।
नहीं नहीं, हाँ, हम हम ये नहीं कह रहे हैं हाँ, हाँ कि, कि उसको जाना पड़े, लेकिन जो समाज की परिस्थितियां हैं, जो जीवन शैली में जो बदलाव आया है, आखिर कुछ तो रास्ता निकालना पड़ेगा ना।
यहाँ पर मेरा आपसे ये सवाल है कि जी।
अगर आप घर में परिवार के अंदर में उनको बर्दाश्त करना संभव नहीं हो रहा है तो इसका ये अर्थ नहीं है कि वो बचे हुए जीवन का जो भी दस बीस साल पंद्रह साल पाँच साल बचा हुआ है वो उसी कष्ट में गुजारें। ये कहाँ का न्याय है? तो वो तो रास्ता ढूंढेंगे ही, आप नहीं देंगे वो अपने आप ढूंढेंगे। हमने ओल्ड एज अपने आप बनाया अपने लिए।
बात करूँगी कि एक पिता जो होता है वो पूरी ज़िंदगी अपने परिवार को पालता है, अपने बच्चों को पालता है, हर ज़रूरत को पूरा करता है। लेकिन एक सर्वे के अनुसार हम अगर बात करें तो राष्ट्रीय स्तर पर 47 परसेंट बुज़ुर्ग जो हैं वो आय के स्रोत के लिए अपने परिवार पर डिपेंड हैं।
और बहुत से ऐसे बुज़ुर्ग हैं जो जीवन के इस मुकाम पर पहुँचने के बावजूद कुछ करना चाहते हैं। तो ऐसे बुज़ुर्गों के लिए आप क्या कहना चाहेंगे? क्योंकि उन्हें ये कहकर भी रोक दिया जाता है कि अब आपकी औलाद इस लायक है, अब आपका बेटा इस लायक है कि वो बहुत कुछ कर सकता है, आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। तो कितना ज़रूरी होता है एक बुज़ुर्ग को अपने आप को इन्वॉल्व रखना किसी काम में?
इस मामले में सबसे बड़ी बात जो है फार्मूला ये है कि ना बुज़ुर्ग लोग जो है युवा पीढ़ी के लाइफ स्टाइल में इंटरफियर करें और ना युवा पीढ़ी बुज़ुर्गों के लाइफ स्टाइल में इंटरफियर करे, तभी ये निभ सकता है। जिस व्यक्ति ने सारी ज़िंदगी जिसके ऊपर अपने नियम चलाए हैं, अपनी आज्ञा चलाई है, वो उसकी आज्ञा का पालन करे, ये प्रैक्टिकेबल बात नहीं है। अगर आप ज़बरदस्ती अपनी आज्ञा थोपेंगे उनके ऊपर तो वो कुंठित हो जाएँगे। तो ये सोच अपने आप में गलत है। वो अपना जीवन जिस तरह से व्यतीत करना चाहें, ये उनको आज़ादी देना होगा आपको। आप जैसी जी, जी, अपनी जीवन जी, जी रहे हैं, उसकी आज़ादी आपको है, क्योंकि आप समर्थ हैं। लेकिन वो जो असमर्थ हैं, उनके पास जो कुछ भी जो है बचा हुआ है जीवन और बची हुई शक्ति है, उसका वो अपने तरीके से वो खुद ही डिसाइड कर सकते हैं, दूसरा कोई नहीं तय कर सकता है।
जी बेशक।
हाँ, ईमानदारी से दूसरा कोई नहीं तय कर सकता। दूसरा कोई भी तय करेगा तो वो अपने विचारधारा से करेगा, अपने स्वार्थ की वजह से तय करेगा। आप जो बात कर रहे हैं कि वो बाहर जाके काम नहीं करें, उसका अर्थ क्या है? उसका अर्थ ये है कि मेरे बच्चों का जो है देखभाल आप दाई नौकर वाला काम घर में बैठ के करिए, बच्चे को स्कूल पहुंचाइए, स्कूल से ले कर के आइए, घर में बैठा के उसको खालन पालन करिए। तो ये काम तो कोई भी कर सकता है। उनके अंदर क्या ये केवल ये हाँ क्या केवल के हम्म हाँ है है हो वही तो बता रहा हूँ मैं।
करने को तो कोई भी कर सकता है सर, लेकिन जो विश्वास, जो प्यार दादा दादी से मिलेगा वो किसी और से नहीं मिल सकता है। शायद यही जनरेशन गैप हम कह सकते हैं।
ये इस विषय पे बहुत सी फ़िल्में भी बन चुकी हैं कि माँ बाप को रखा जाता है घर में बूढ़े को कि हाँ भाई बच्चों की देखभाल करेगा, घर का खाना वाना पकाएगा वगैरह वगैरह।
जी। जी बिल्कुल।
मुझे याद आ रहा है कि मेरा अपने करके जो एक मीना कुमारी की फ़िल्म थी, उसको गाँव से जो वो लेके जाता है, बॉम्बे में रखता है, और जिस दिन उसको पता चल जाता है कि हमको इसलिए लाया गया है, तो वो घर छोड़ के चली जाती है, बाहर फुटपाथ पे रहने लगती है, फुटपाथ के लड़के लड़कियों की देखभाल करने लगती है, उनके लिए खाना बनाने लगती है।
जी बेशक, अलग-अलग लोगों की अलग-अलग सोच हो सकती है, लेकिन हर की सोच एक जैसी हो ये ज़रूरी तो नहीं है।
हाँ हाँ एकदम ज़रूरी नहीं है, होनी भी नहीं चाहिए।
बिल्कुल, कई लोगों की मंशा शायद अलग हो। आज शायद इन्हीं बदलाव, इन्हीं सोच में तकरार की वजह से इस दिन की ज़रूरत आन पड़ी है कि हम इस दिन के महत्व को समझें और इस पर जागरूकता अभियान चलाएं, कार्यक्रम का आयोजन कर सकें ताकि दर्शक हमारे समझ सकें कि बड़े बुज़ुर्गों का जो महत्व है वो हमारे जीवन में कितना अहम है।
हम्म। करें।
जी हाँ दर्शकों, बड़े बुज़ुर्गों का जीवन हमारे जीवन में जो महत्व है वो बहुत ही ज़्यादा है, उनके बिना हम कुछ भी नहीं। कह सकते हैं कि बड़े बुज़ुर्ग उस धागे के समान हैं जो फूलों को बांधे रखता है। अगर वो धागा नहीं रहेगा तो हमारे रिश्ते जो हैं हम पूरी तरह से बिखर जाएंगे। हमें बिखरने से रोकते हैं हमारे बड़े बुज़ुर्ग और अफसोस कि आज दुर्व्यवहार उनके साथ किया जाता है। हो सकता है कि सोच में बहुत फ़र्क हो, हो सकता है कि वो जो कहते हैं वो हमें नागवार गुजरे, लेकिन उस वक्त हमें ठहरना होगा, रुकना होगा कि जब हम बच्चे थे, जब हम छोटे थे तो कई बार हमने उन्हें आवाज़ दी, क्या हुआ? आज अगर वो हमें भी कई बार आवाज़ दे देते हैं, हमें पलटना होगा, उनकी बातों को सुनना होगा, उन्हें समय देना होगा, क्योंकि बहुत सारे बुज़ुर्ग जो हैं वो मायूसी में इस वक्त अपना जीवन गुजार रहे हैं। यहाँ पर बात करूँगी अपने मेहमान से कि ये जो सारा सीन क्रिएट हो चुका है हमारे सामने, क्या कुछ संदेश आप देना चाहेंगे हमारे दर्शकों को हमारे कार्यक्रम के माध्यम से कि किस प्रकार हम इस स्थिति से बाहर निकल सकते हैं?
नहीं, स्थिति से बाहर ही निकलना नहीं, कम से कम अभी जो भी परिस्थिति है इसको हम लोग बेहतर कर सकें। बेहतर का मतलब सिर्फ यही है कि युवा पीढ़ी को अपनी जिम्मेदारियों का एहसास होना चाहिए और जो पुरानी पीढ़ी है उनकी ज़रूरतों पर ध्यान देने की ज़रूरत है। वो इस पुरानी पीढ़ी केवल जो है, जो सबसे बड़ी ज़रूरत उनकी होती है, ये दा, दाल रोटी खाना पीना नहीं है। सबसे बड़ी ज़रूरत है कि उनको एक ही रोटी मिले लेकिन मान सम्मान के साथ मिले।
जी बेशक, और आपकी इस बात का हम भी सम्मान करते हैं और अपने दर्शकों से भी यही कहना चाहेंगे कि इज़्ज़त के साथ अपने माता-पिता, अपने बड़े बुज़ुर्गों का सम्मान करें, उन्हें मान सम्मान दें।
बस।
इसी के साथ दर्शकों, हम अपने आज के मेहमान से विदा लेना चाहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद कहना चाहेंगे आपको कि आप हमारे कार्यक्रम में आए और इतनी सारी बातें हमारे साथ साझा की। तहे दिल से आपका शुक्रिया।
नमस्कार।
तो दर्शकों, ये थे हमारे आज के ख़ास मेहमान जिनसे हमने विश्व बुजुर्ग दुर्व्यवहार जागरूकता दिवस के बारे में बहुत सारी बातें की। आपसे भी कहना चाहूँगी कि अपने घर में और आस पड़ोस भी नज़र रखें। अगर किसी बुज़ुर्ग के साथ दुर्व्यवहार हो रहा है तो अपनी आवाज़ बुलंद करें, चुप ना बैठें, क्योंकि बुढ़ापा एक दिन सभी को आना है। कहते हैं ना कि बच्चा हो या बड़ा, सभी को इज्जत प्यारी होती है, मोहब्बत चाहिए होती है, बच्चे को भी और बड़ों को भी, बुज़ुर्गों को भी मोहब्बत दें, प्यार दें, अपनापन दें। इसी के साथ दर्शकों, अब वक्त हो चला है कि आपसे कहूँ कि आप अपने सुझाव हम तक पहुँचाएं। तो कैसा लगा आपको हमारा आज का ये अंक? अपने फीडबैक, अपने विचार हम तक ज़रूर पहुँचाएं। उसके लिए नोट करें हमारा पता। हमारा पता है कार्यक्रम Bihar Bihan, निदेशक डीडी बिहार, दूरदर्शन केंद्र पटना, फ्रेजर रोड पटना आठ लाख एक। हमारा ईमेल एड्रेस है director D T K Patna at the rate Gmail dot com.